उन्ह प्रैस्ट में बोल्ट एक प्रैस्टोच लॉच लांच करनेवसाइब बोल्ट ड्रिफ्ट प्लस स्मार्टवाच असको सद मैं कंपर करने वालव बोल्ट स्मार्टवाच को कुछ दिन पहले ही लॉंच हुआ था इसका प्राइजिंग में तो बहुत ज्याता डिफरेंस मुलता है बट बात करेंगे इसी वीडियो में आपको कौन सा स्मार्टवाच क्यूब करने चाहिए आपको बटन मिलेगा पिछेंज करने के लिए और दोनों के बिल्कुल आपको फिर्म टाइप का मिलता है कुछ भी डिफरेंस नहीं मिलेगा डिस्प्लेव का साइज में तो आगे चल कर बता दूंगा फो लेट वाट दोनों के स्प्रिशिफिकेशन के अंदर क्या क्या डिफ आपको एकिन के साथ कह सकता हूँ जब संलाइड में आप यूज करोगे तो स्मार्ट वाच को दिखने में कोई दिक्कत बगेरा नहीं आएगा और उससे साइड में जो हमारा बोल्ट ड्राइफ प्लस पार वाच है उसके अंदर आपको 1.85 इसके डिस्प्लेइड मिलता है आपको 500 की बैडनेस मिलता है तो इस से इसमें आपको थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है अगर आप संडाइड में यूज करोगे तो बाकि 500 इस बैडनेस में नहीं होता है बैटरी बगप दोने कंदर आपको साथ दिन की मिलेगा अगर आप ब्रूद कॉलिंग यूज करोगे त स्मार्ट वर्च दो दिन तक चलेगा और फूल चार्ज हो जाएगा सिफ 2.5 होर्स में बाकि आइप आइप 68 की मिलता है बहुत फ़र फिचर्स मिलेगा लाइक हाट्टेड मोईटरिंग इस प्रूद मोईटरिंग मेटरी बीदिंग मेफ्टोल फैकल ट्रैकर एक उपको हेल मिलता है जो कि आपको सुइंग कंदा नहीं मिलेगा और और एक चीज़ जो मैं आपको बताना भूली गया कि दोने कंदर आपको ब्रुटुटुट कॉलिंग का सपूर्ट मिलता है आपको इसको कॉल कर सकते हो क्योंकि इसके आपको माइक स्पीकर दोनों ही मिल जाता है कुछ डिफरेंसे जो कि आपको मैंने शियर किया तो आप बात करते कौन सा स्मार्ट वच भाई करना फही होगा आइवल रेकमेंड यू गोविद बोल्ट स्मार्ट वच क्योंकि आपको 200 रूपीज एक्स्ट्रा देना परेगा आपको अच्छा डिस्प्ले मिल रहा है डिस देस्क्रिप्शन गोई शिक आओ इफोंड बाइ एन अफ दिस्मार्ट वच इफ यू इंज़ दिस वीडियो लाइक कर देना यूटूब मेर पहली बाद देख रहे होगा जलोको सब्स्क्राइब नहीं किया है सब्स्क्राइब कर देना से नेक्स वीडियो तिल देन टेक क भीस के देखने से यूलियो हुआ जा है सब्सक्राइब कर देक कर देखोलीय वें बाद हो हुआ है